न्यूज पर। फेक न्यूज लोगों के लिए संकट बनकर खड़ा हो गया है। किसी भी कंटेंट की सच्चाई को समझना आसान नहीं रह गया है। लाखों करोड़ों लोग रोज गुमराह हो रहे हैं। देश, प्रदेश और विदेशों में भी रोज आम से लेकर खास तौर पर लोग जो है फेक न्यूज के शिकार हो रहे हैं। Brazil फेक न्यूज से तंग आकर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स को बैन करने का फैसला लिया है। Brazil के फैसले की दुनिया भर में चर्चा हो रही है, तो वहीं चुनाव के दौरान फेक न्यूज की सारी सीमाएं पार कर दी थी और अपने देश में भी पिछले आम चुनाव के दौरान खुद मुख्य चुनाव आयोग ने फेक न्यूज फैलाने वालों को तीन साल तक कैद की चेतावनी दी थी। और आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर फेक न्यूज का जो चक्र चल पड़ा है, इससे इंसान बाहर कैसे निकलेगा। आप भी हमें कॉल कर सकते हैं, हमारे नंबर लगातार आपके टेलीविजन स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं।
हमारे साथ कुछ देख सकते हैं आप, कुछ यहाँ के जो लोग हैं, स्थानीय जो गांव स्तर के हैं, शहर स्तर के सभी प्रकार के लोग हैं, इनसे जानते हैं कि फेक न्यूज़ से आखिर कितनी परेशानी होती। क्या बोलेंगे फेक न्यूज़ को लेकर भी आप?
निश्चित रूप से जो है वो फेक न्यूज़ काफ़ी बढ़ा है, काफ़ी चलन में आया है। और आप जैसा बता रहे थे कि सोशल मीडिया का फ़ायदे हैं तो नुकसान भी निश्चित रूप से है, पर केंद्र सरकार को और राज्य सरकारों को, जो भी सरकारें हैं, उनको चाहिए कि फेक न्यूज़ पर बराबर कंट्रोल किया जाए, इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। जहाँ तक कांग्रेस की बात है तो कांग्रेस राष्ट्रीय स्तर पर भी एक सेल बनाने का प्रयास कर रही है। और फेक न्यूज़ की जहाँ तक बात है कि हम लोगों ने देखा है कि फेक न्यूज़ से कई बड़ी बड़ी घटनाएं हो रही है जिससे परिवार और समाज को बड़ा नुकसान हो रहा है। तो निश्चित रूप से इस पर कोई बड़ी कार्रवाई, बड़ा सेल बनाने की आवश्यकता है।
हाँ, एकर से बहुत परेशानी है। हमार बेटी माई मन ला भी बहुत परेशानी होथे, हमार भाईजन मन ला भी परेशानी होथे। एकर से हमार जन धन के भी नुकसान होथे, जेला हमन नहीं समझ पावन। एकर तो जरूर कोई प्रकार के सुविधा होना चाहिए, सुधार होना चाहिए।
खास करके युवा पीढ़ी की बात करें, युवा पीढ़ी फेक न्यूज़ से बहुत ज़्यादा प्रभावित हो रही है, इसको लेकर क्या बोलेंगे? क्या जरूरी है, मोबाइल भी जरूरी है लेकिन काम भी जरूरी, क्या बोलेंगे इसको लेकर?
जी, मोबाइल तो निहायत ज़रूरी है, मगर अभी कोरोना काल में जो बच्चों को शिक्षा के नाम पर मोबाइल दिया गया है वो वापस नहीं ले पा रहे हैं पेरेंट्स। और ये फेक न्यूज़ के शिकार हमारे किशोर अवस्था के बच्चे सबसे ज़्यादा हो रहे हैं, उनको समझ नहीं है और वो बढ़ाते जाते हैं। एक फेक न्यूज़ आ गया, कहीं पर कोई घटना हुई है, वो विदेश में हुआ है, उसको Chhattisgarh में, भारत में, हमारे बेमेतरा में हुआ है करके दिखा देंगे। इसका प्रभाव आम जन पर बहुत बुरा पड़ता है।
फेक न्यूज़ को लेकर क्या आप कहना चाहेंगे, खास करके अगर अपन देखें बलौदाबाजार घटना, क्या बोलेंगे इसको लेकर?
फेक न्यूज़ तो मेरे हिसाब से बंद होना चाहिए, क्योंकि इसमें ना जन धन की हानि है। आए दिन सोशल मीडिया देखो खुलो, <clears throat> कई बेरोजगार युवा वर्ग के, चाहे महिलाएं हो, गृहिणी हो, मोबाइल में देखे कि नौकरी के नाम में ठगी हो रहा है, आपको इतना तनख्वाह मिलेगा करके, जैसे तो बहुत सारी घटनाएं होती रहती है। तो मेरे हिसाब से ना फेक न्यूज़ तो नहीं होना चाहिए, इसके लिए कड़े नियम शासन लागू होना चाहिए।
बिल्कुल फेक न्यूज़ नहीं होना चाहिए, इस बात को लेकर यहाँ के लोगों का कहना है। और वाकई में फेक न्यूज़ के चलते कई बार बड़ी बड़ी घटनाएं हो जाती हैं, जिसके चलते जैसे कुछ लोगों का कहना है कि लोग उसमें बहक जाते हैं, फेक न्यूज़ को बिना रियलिटी चेक किए उस फेक न्यूज़ को आगे फॉरवर्ड कर देते हैं। कई बार हालात ये होता है कि उस फेक न्यूज़ की वजह से उन्हें जेल भी जाना पड़ता है। इसलिए इनकी मांग है और जिला प्रशासन व राज्य शासन व केंद्र सरकार से भी मांग कर रहे हैं कि फेक न्यूज़ के लिए एक निश्चित ठोस कदम उठाने चाहिए ताकि ऐसी जो फेक न्यूज़ की गतिविधियां हैं वो रुक सके। NDTV के लिए बेमेतरा से सुजीत शर्मा।
और इस पर बातचीत करने के लिए खास मेहमानों का पैनल हमारे साथ जुड़ चुका है। Shivangi Peswani social media influencer है और एलन राव रिटायर्ड डी सी पी है, दिल्ली पुलिस में अपनी सेवाएं दे चुके हैं, और संजीव वकील है हमारे साथ और योगेश पंडित साइबर एक्सपर्ट है। आप सभी मेहमानों का हमारे साथ जुड़ने के लिए एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद समय निकालने के लिए। सबसे पहले शिवांगी पेसवानी आपके पास आते हुए, क्योंकि आप सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, सोशल मीडिया के कितने पॉजिटिव रिजल्ट्स हम सब ने देखे हैं, एक सोर्स ऑफ इनकम बन गया है, लेकिन आज के समय में सोशल मीडिया के दुष्परिणाम भी उतने ही बड़े ही तेजी से सामने आ रहे हैं और जिस तरीके से फेक न्यूज़ का एक एक ट्रेंड सा सेट हुआ है, उससे फेक न्यूज़ के नीचे जो है सच्चाई कहीं ना कहीं दब सी गई है।
बिल्कुल सही कह रही हैं आप। सोशल मीडिया जितना ज्यादा यूजफुल है उतना ही ज्यादा हार्मफुल भी होते जा रहा है आजकल आज की डेट में। एंड I think इसके लिए हमें लोगों को एजुकेट करना पड़ेगा। अभी लोगों के पास उतनी जानकारी नहीं है कि सोशल मीडिया को किस तरह से वो पॉजिटिव वे में यूज कर सकते हैं। एंड आजकल लोगों की इतनी आदत बन गई है कि जो भी फॉरवर्डेड मैसेज उनके पास आता है वो तुरंत उस पर विश्वास कर लेते हैं एंड फॉरवर्ड कर देते हैं आगे दूसरे ग्रुप्स में। तो इसी तरह से फेक न्यूज जो है वो बहुत ही जल्दी, इतनी जल्दी वायरल हो जाती है कि सच्चाई सच में दब जाती है उसके नीचे।
जी एलन राव जी, आप तो रिटायर्ड डी सी पी रहे हैं और आप लोगों के सामने ही कितना बड़ा चैलेंज रहता है, क्योंकि फेक न्यूज़ की ना जाने कितनी शिकायतें आती है, कुछ लोग फेक अकाउंट बनाते हैं और हम सब ने देखा है कि सोशल मीडिया के कितने साइड इफेक्ट रिलेशनशिप में हुए हैं और कुछ लोग ठगी के शिकार होते हैं और इवन जॉब्स के लिए भी जिस तरीके से फेक न्यूज़ एक कहीं ना कहीं बहुत बड़ी समस्या बनती जा रही है, तो बिना सोर्स के आप लोगों को पकड़ना कितना बड़ा चैलेंज होता है विक्टिम को।
देखिए नमस्कार आपके सभी व्यूअर्स को। लेकिन ये जो फेक न्यूज की जो समस्या आजकल चल रही है, और ये आज से नहीं पहले से चल रही है, लेकिन अब कुछ ज्यादा हो गई है। इसमें क्या है कि कोई भी आदमी किसी प्रकार की न्यूज को, जैसे सोशल मीडिया पे कोई फॉरवर्ड्स आते हैं और वो फॉरवर्ड को बिना कोई वेरिफिकेशन किए हुए उसको आगे भेजते रहते हैं, ग्रुप में भेजते रहते हैं। इसके पीछे मकसद होता है किसी फेक न्यूज बनाने वाले का, किसी आदमी को बदनाम करना है या कोई आ, आ, किसी के बारे में कुछ गलत बात करनी है या उसका फोटो चेंज करके कुछ उसके बारे में कमेंट्स कर देना। ये फेक न्यूज का एक सिस्टम बन गया है और ये एक ऐसी शिकायतें बहुत आ रही हैं, दिल्ली पुलिस में भी नहीं और पूरे ऑल ओवर इंडिया ये सब चल रहा है। और ये एक साइबर क्राइम है। इस इसकी रिपोर्ट जब भी आती है तो पुलिस साइबर के जो क्राइम के जो इन्वेस्टिगेटर्स हैं वो इसमें इसकी इन्वेस्टिगेशन करते हैं। और लेकिन इसमें इसको समझ पाना बड़ा मुश्किल है कि ये कहाँ से शुरुआत कहाँ से हुई है।
ये फॉरवर्ड करते करते लोग जो कर देते हैं, लेकिन जहाँ असली में असल में ये फेक न्यूज कहाँ से शुरू हुई है उसको पता लगाना एक बहुत बड़ा चैलेंज है। और मैं समझता हूँ कि अगर साइबर क्राइम से रिलेटेड कोई भी इन्वेस्टिगेटर्स हैं उनको साइबर के टूल्स अगर इस ढंग से डेवलप किए जाएं और जल्दी से जल्दी इस बात को, इस समस्या को दूर करने के लिए कोशिश की जाए। और इसके लिए एक बहुत बड़ा सख्त कानून बनाने की जरूरत भी है, क्योंकि मजे से कोई लोग ऐसे ही इसको आया फॉरवर्ड कर दिया तो एक प्रकार से एक तो ये डायरेक्शन पक्का होने चाहिए कि कोई भी फेक न्यूज के लिए मैसेज आते हैं, व्हाट्सएप पे आए या एक्स, एक्स पे आए या दूसरे किसी सोशल मीडिया चैनल पर आते हैं, तो उनको बिना वेरिफिकेशन करे कोई भी आगे आदमी कोई फॉरवर्ड ना करे। अगर कोई करते हैं तो उसके लिए एक भी एक पेनल सेक्शन होना चाहिए जो अभी तक शायद नहीं है। तो ये बहुत बड़ी समस्या है, इसको दूर करना सरकार की जिम्मेवारी है। सरकार के साथ साथ जो पुलिस इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज है उनकी जिम्मेवारी है कि ऐसे क्राइम करने वालों को जल्दी से जल्द पकड़ें। और सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं उनको भी चाहिए कि ऐसे लोगों के बारे में मालूम करें, पता करें, इंटेलिजेंस गैदरिंग पुलिस करे और किस प्रकार से कोई आदमी किस मकसद से ये फेक न्यूज फैलाने की कोशिश करें, उसका जानने की कोशिश करें।
जी
खासतौर से इलेक्शन के दौरान बहुत ज्यादा फेक न्यूज का प्रचलन चलेगा। अभी जो चार स्टेट में इलेक्शन है तो उसको रोकना बहुत जरूरी है, अदरवाइज आम पब्लिक किसी प्रकार से।
बिल्कुल। हालांकि आम चुनाव में चुनाव आयोग की तरफ से ये गाइडलाइंस दिया गया था, जो फेक न्यूज फैलाएगा उसके खिलाफ जो है सख्त कार्रवाई की भी बात कही गई थी, तीन साल के सजा का प्रावधान और जुर्माना भी था। लेकिन संजीव जी, Brazil, चाइना ऐसे तमाम कंट्रीज है जहां पे एक्स को बैन कर दिया गया है। हमारे देश में भी समय समय पर, खासतौर पर अगर हम इंटरनेशनल लेवल पर देखें तो एक्स में अभी कुछ समय से ही ये चीज़ें निकल कर सामने आते हैं कि इंडियंस के खिलाफ जो है एक प्रोपेगेंडा चलाया जाता है। अभी आप रिटायर्ड डी सी पी जी को सुन रहे थे कि जो भी फेक न्यूज़ या फिर कोई भी न्यूज़ चलाई जाती है तो वो एक प्रोपेगेंडा होता है, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को, किसी भी शख्स को, उसको डिफेम करने की कोशिश की जाती है। तो क्या हमारा हमारे देश में कानून इतना फ्लेक्सिबल है कि सख्त कार्रवाई भी नहीं की जाती है और लोगों में जो है भय का माहौल नहीं होता है?
देखिए दीपिका जी, सबसे बड़ी बात इसमें यह है कि हमारे पास कोई एक पैन इंडिया कानून नहीं है कि जिसके थ्रू ये चीजें कवर की जा सके। अब तक अगर आप एक जुलाई से पहले की बात करें तो हम भारतीय दंड संहिता I P C के तहत इन चीजों को कार्रवाई किया करते थे कि अगर किसी के खिलाफ भी कोई कार्रवाई करनी है, जो भी फेक न्यूज फैला रहा है तो उसके खिलाफ हम I P C के थ्रू जाया करते थे। सेक्शन एक सौ तिरपन हो गया, दो सौ पचानवे हो गया, तो इनके तहत अगर कोई भी फेक न्यूज फैलाता था, किसी धर्म को, धर्म की भावनाओं को भड़काने की कोशिश करता था, या सेक्शन छियासठ जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट है उसके थ्रू हम जाकर के कार्रवाई किया करते थे। बट हमारे पास पैन इंडिया कोई ऐसा कानून नहीं है कि जिसके थ्रू हम कोई कार्रवाई की मांग कर सके और ऐसा कोई कानून हो कि जो कि पूरे के पूरे India के अंदर एप्लीकेबल हो, वो Madhya Pradesh के अंदर भी उतना ही प्रभावी हो, झारखंड के अंदर भी उतना ही प्रभावी हो, दिल्ली के अंदर भी उतना ही प्रभावी हो, उत्तर प्रदेश के अंदर भी उतना प्रभावी हो। तो एक पैन इंडिया कानून इसको लेकर के होना चाहिए जिससे कि स्पेसिफिक सेक्शंस और स्पेसिफिक बातें लिखी गई हों कि जिससे कि अगर कोई भी इंसान जो फेक न्यूज को सर्कुलेट करता है, प्रमोट करता है, उसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। क्योंकि अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जिससे कि देश के अंदर कम्युनल वायलेंस को
संजीव जी, ऐसे ना जाने हमने कितने कितने ऐसे केसेस देखे। अब तो ए आई, डीप फेक जैसे ऐसे तमाम टेक्नोलॉजी आ रहे हैं जिसके रेप्लिकेशन हम अभी से ही देख रहे हैं। तो कानून, सख्त कानून क्यों नहीं बनता? किस चीज़ का हम लोग इंतजार कर रहे हैं? क्योंकि हम देख रहे हैं बाकी देशों में हम देख रहे हैं कि सख्त कार्रवाई की जाती है, एक्स और फेसबुक जैसे तमाम ऐसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को जो है बैन कर दिया जाता है।
सिनॉप्सिस देखिए।
लाने
संजीव जी, ये सवाल मेरा आप ही से है।
दीपिका जी, हाँ दीपिका जी, दो हज़ार तेईस के अंदर एक बिल लाने की पार्लियामेंट के अंदर कोशिश की गई थी, prohibition of fake news on social media bill दो हज़ार तेईस, जिसको हमारे देश के जो माननीय सांसद हैं मनोज कोटक जी वो लेकर के आए थे। बट ये बिल एक पेंडिंग बिल की तरह पढ़ करके लोकसभा के अंदर रह गया, जिसको मेरे हिसाब से ना तो इसके ऊपर कोई चर्चा हुई, ना इसके ऊपर कोई आगे कार्रवाई हुई। तो मेरे हिसाब से देश की संसद के अंदर इस तरीके का एक कानून पारित होना चाहिए जिससे कि जो फेक न्यूज को सर्कुलेट करते हैं उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई का प्रावधान होना चाहिए। क्योंकि देखिए, जब तक हम बात करेंगे कि तीन साल तक की सजा होगी, पांच साल तक की सजा होगी, और अगर ये सेक्शंस अवेलेबल रहेंगे और अगर इनमें सजा का प्रावधान कम रहेगा तो जितने भी लोग फेक न्यूज को सर्कुलेट करते हैं उनको बेल लेना काफी आसान हो जाएगा। क्योंकि अगर हम बात करें जिस तरीके से हमारे पास सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स हैं, गाइडलाइंस है, उसके हिसाब से कहा जाता है कि सात साल तक के जितने भी कानून हैं अगर उसमें जो बेल है वो आसानी से मिल जाती है, क्योंकि सत्येंद्र कुमार एंटिल की भी जजमेंट है, अरनेश कुमार की भी जजमेंट है। तो एक कड़ा कानून आना चाहिए जिसमें मिनिमम मिनिमम कम से कम भी एक दस साल की सजा का प्रावधान होना चाहिए, जिससे कि अगर कोई भी ऐसी गलती करता है, क्योंकि देखिए ये गलती से नहीं किया जाता, ये जानबूझ करके किया जाता है।
बिल्कुल,
जिस तरीके से आप मुजफ्फरनगर की बात करें, जिस तरीके से वहां पर कम्युनल वायलेंस भड़काए गए।
अब जब कानून ही नहीं होगा, कोई कार्रवाई नहीं, कोई लॉ नहीं बनेगा, तो जाहिर सी बात है ऐसे में तो जो अपराधी है उनके हौसले तो बुलंद ही होंगे। उसके बाद देखिए एक के बाद एक ऐसी वारदातों को वो अंजाम देते हैं बेखौफ होकर। योगेश पंडित जी, आप साइबर एक्सपर्ट्स हैं और आप देखते हैं कि आए दिन किस तरीके से ना सिर्फ आम जन को बल्कि वी वी I Ps के सोशल मीडिया अकाउंट्स को भी हैक कर देते हैं और किस तरीके से बाकायदा एक प्रोपेगेंडा चलता है। इसके बावजूद हम सबक क्यों नहीं लेते हैं?
जी देखिए, टेक्नोलॉजी तो मार्केट में पानी की तरह अवेलेबल है।
बिल्कुल।
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, डीप फेक से बनने वाले वीडियोस और इमेजेस आए दिन हम लोग सारे प्लेटफॉर्म्स पर देख रहे हैं। कोई ऐसा एक पर्टिकुलर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म नहीं है जिसमें कंटेंट ज़्यादा है या कम है।
हम्म
लगभग हर प्लेटफॉर्म पे हम लोग इसको देख रहे हैं। व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ट्विटर की अभी बात हो रही थी कि एक्स को ब्लॉक किया गया।
हम्म
तो आपने बहुत अच्छी बात कही, आ, मैं सारे एक्सपर्ट्स को धन्यवाद देना चाहूँगा। एक बात कही गई एक अवेयरनेस के बारे में।
हम्म
भाई गवर्नमेंट जो स्टेप्स ले रहा है उस पर भी मैं कुछ बोलूँगा, बट एक जनरल अवेयरनेस, भाई एक हमारा एक एथिकल प्रैक्टिस होना चाहिए कि हम गलत जानकारी ना फैलाएं।
जी हम्म
दूसरी बात, राव सर ने एक बहुत अच्छी बात बोली कि एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर को फॉलो किया जाना चाहिए हर संस्थान, चाहे वो प्राइवेट हो, चाहे वो सिविलियन हो, चाहे वो गवर्नमेंट बॉडी हो।
हम्म
एस ओ पी मतलब आप खुद जांच कर लें, खुद इस बात की पुष्टि कर लें कि जो जानकारी मेरे पास आ रही है वो सही है या गलत है। अब सवाल आता है कि जांच कहाँ कर ले, भाई गूगल पे सर्च कर ले, इंटरनेट पे सर्च कर ले तो और फेक न्यूज़ मिलेगा। तो इसके लिए भारत शासन ने जब ये कोविड का दौर था तभी फैक्ट चेक बना दिया था।
हाँ जी।
मैं फिर से नाम रिपीट करना चाहूंगा इसका, फैक्ट चेक। इसको P I B, press information bureau, इसको खुद मॉडरेट करता है। और फैक्ट चेक जिस तरह से गवर्नमेंट अपना पोर्टल रन कर रहा है, इसका ट्विटर हैंडल भी है और इसका पूरा एक वेबसाइट बना हुआ है, पूरा उसका एक हैंडल है, fact check, F A C T check, C H E C K, fact check search करें आप और फैक्ट चेक करके आपको सोशल मीडिया पे आने वाले तमाम इंफॉर्मेशन का या तो आपको खंडन मिल जाएगा या आपको दिख देगा, दिखा दिया जाएगा कि ये जानकारी सही है, है ना। और दूसरा, इंटरनेशनल बॉडीज भी इसमें अब इन्वॉल्व हैं, जैसे गूगल इन्वॉल्व है, अलग अलग कंट्रीज इन्वॉल्व हैं, जो कि ए आई से होने वाले ऑफेंसेस या नकली या फर्जी जानकारी जिसको बोलते हैं मिस इंफॉर्मेशन या डिस इंफॉर्मेशन, ये जो प्रचलित की जा रही है, जो ट्रेंड की जा रही है प्रोपेगेंडास के लिए, कैंपेन्स के लिए, हर चीज के लिए, इसको हम रोक पाएंगे।
जी। हम्म
ये एक बहुत बड़ा मेजर स्टेप होगा।
बिल्कुल, क्योंकि हमने रिसेंटली देखा है कि बांग्लादेश बांग्लादेश में भी किस तरीके से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए भारत के खिलाफ, भारत को लेकर जिस तरीके से एक ये प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है, इसके रेपिकेशंस ना सिर्फ हम पॉलिटिकली देख रहे हैं, पर्सनली तो बहुत ज़्यादा हार्मफुल हमने देखा है, और सोशल में भी जो है इसका अवसाद भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। इसके बावजूद जो है एक सख्त कानून, जिस तरीके से आपने कहा कि एस ओ पीज होना चाहिए, लेकिन कोई सख्त नियम नहीं बन रहा है। उसी पे तो बातचीत हो रही है कि आखिर किस समय का इंतजार किया जा रहा है, क्योंकि अब देखिए कहीं ना कहीं जो है चीजें हाथ से फिसलती जा रही है।
योगेश जी।
जी, आ, बहुत अच्छी बात आपने रखी है। सख्त कानून ज़रूर होना चाहिए, लेकिन साथ में ऐसे टेक्नोलॉजिकल ट्रेनिंग्स और ऐसे सोफिस्टिकेटेड सिस्टम्स भी लॉ एनफोर्समेंट के पास होने चाहिए जिससे वो आइडेंटिफाई कर पाएँ। बहुत बार हम लोग देखते हैं, बहुत बार मेरे पास ऐसी जानकारियाँ आती हैं जहाँ पर जो ये फेक न्यूज़ ट्रेंड की जा रही है उसका जो सोर्स होता है, उसका जो I P address होता है, उसका जो लोकेशन निकल कर आता है लॉ एनफोर्समेंट के पास, वो देश के बाहर होता है। तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है कि देश के बाहर बैठा कोई व्यक्ति फेक न्यूज़ के जरिए हमारे युवाओं का मस्तिष्क धूमिल कर सकता है, गलत जानकारी से एक, जैसा आपने बताया अभी पॉलिटिकल कैंपेन, इन सबको डैमेज कर सकता है और रिलीजियस सेंटिमेंट्स को हर्ट कर सकता है, सब कुछ कर सकता है।
हम्म बिल्कुल। हम्म
तो टेक्निकल एम्पावरमेंट भी साथ में जरूरी है और लॉ, दोनों चीजें इक्वली महत्वपूर्ण है।
हम्म राव सर, जैसे कि अभी हमारे ये साइबर एक्सपर्ट ने कहा है कि जो I P address होता है मैक्सिमम टाइम वो बाहर से होता है, तो देखिए बाहर की जो जो ताकतें हैं वो किस तरीके से हमारे युवाओं का ब्रेन वॉश करिए तो और ज्यादा खतरनाक है।
जी दीपिका जी बिल्कुल, ये जो अभी जो अभी योगेश जी ने बताया ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बाहर के लोगों ने ये इस काम को हाईजैक किया हुआ है, यानी कि I P address maximum आपको विदेश में मिलेगा और ऐसे बहुत से क्राइम ऐसे हैं जो कि not only this fake news, और इसके अलावा भी ऐसे क्राइम हैं, साइबर क्राइम करने के बहुत से ऐसे इन्वेस्टिगेशन में मालूम हुआ है कि इनका I P address या जनरेट करने वाले टेलीफोन नंबर या उनका कोई कोई भी लिंक का मैसेज जो भी होता है वो मैक्सिमम यूरोपियन कंट्रीज या नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज या कोई ऑस्ट्रेलिया वगैरह से होता है।
हम्म
तो यहाँ पर ये पता करने के लिए इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज अपना एक उनका कॉन्टैक्ट होता है, इंटरपोल के थ्रू करना चाहे तो वो वहां से करते हैं और इंटरपोल के थ्रू पता लगाते हैं कि I P address किस एड्रेस का है और वहां के एड्रेस के लिए अगर उस देश के साथ हमारी संधि ठीक है तो हम इन्वेस्टिगेशन में उस आदमी के बारे में ज्यादा जल्दी पता लगा सकते हैं और इसकी उस क्राइम को हम सॉल्व कर सकते हैं। तो ये, ये इसको पता लगाना, ओरिजिन कहाँ से होता है ये पता लगाना बड़ा जरूरी है और उसके खिलाफ और सख्त से सख्त कार्रवाई किस भी देश में अगर है तो हमारे देश के कानून के हिसाब से या विदेश के कानून के हिसाब से उसमें तुरंत कार्रवाई होना बहुत जरूरी है। लेकिन ये तो एक हो गया कि जो ओरिजिन कर रहा है उसके लिए, लेकिन उस ओरिजिन के बाद जो आप ये कहिए कि कॉमन भाषा में कहीं व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में वो फैल गया है और वो फिर व्हाट्सएप को आगे आगे फॉरवर्ड लोग करते रहते हैं, यहाँ पर रोकना भी उसको बहुत जरूरी।
राव सर राव सर देखिए ये कितना खतरनाक हो गया है। एक तो आजकल का युवा युवा के इवन बच्चे भी जो ग्रोइंग चाइल्ड है वो भी मोबाइल को मोबाइल का जो एडिक्शन उनमें है, युवाओं को लेकर, बच्चों को लेकर, बुजुर्गों को लेकर, हर एक जनरेशन को जो मोबाइल ने कैप्चर कर लिया है। उससे भी ज़्यादा खतरनाक क्या है अब fake news, social media platform, जिस तरीके से लोगों को आदत लगी हुई है हर एक चीज़ को, छोटी मोटी चीज़ को सोशल मीडिया पे अपलोड करने के लिए कि हाँ आज यहाँ पर गए थे, कहीं पर भी जाते तो वो लगातार जो है अपडेट करते रहते हैं। और देखिए चारों तरफ से कितना ज़्यादा खतरनाक हो गया है ये।
जी बिल्कुल दीपिका जी, ये जो सोशल मीडिया के जो रूल्स एंड रेगुलेशन, इसको भी एस ओ पी बनाना की बहुत सख्त जरूरत है कि किस प्रकार से कोई आदमी सोशल मीडिया को इस्तेमाल कैसे कर रहा है।
हम्म
अगर कोई इस प्रकार से ये मालूम हो कि कोई उसका गलत इस्तेमाल कर रहा है, क्योंकि इसका you are right कि बच्चों पे असर पड़ता है, सोसाइटी में सभी लोगों पर असर पड़ता है, पॉलिटिकल, हमारे देश की इवन इकोनॉमिक जो सिचुएशन है उसके ऊपर, इवन डिफेंस और पुलिस पर्सनल्स के जो जो एस ओ पीज हैं उनके ऊपर फर्क पड़ सकता है।
हम्म
तो ये सोशल मीडिया के द्वारा जितनी फेक न्यूज फैलाई जा रही हैं उनकी ऑथेंटिसिटी, उनकी सच्चाई, उनकी वेरिसिटी पता करना बहुत जरूरी है। और जहां भी अगर फेक न्यूज ऐसी मिलती है उनके खिलाफ एज पर लॉ सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई करना बहुत जरूरी है। और जब तक ये डिटरेंट एक्शन इनके खिलाफ नहीं होगा ऐसे रुकने वाले नहीं है। अदरवाइज ये बहुत ज्यादा इसका सीरियस रेप्लिकेशन होगा, not only in दी बच्चों बच्चों के लिए नहीं, और उसके अलावा भी बहुत ज्यादा हर समाज में सोशल सोशल सर्कल में को बदलाव करना है आवश्यक।
बिल्कुल राव सर, हालांकि अभी तो this is a high time. देखिए अभी से हम देखते हैं कि बच्चों को कैसे मोबाइल फ़ोन ने कैप्चर कर लिया है और युवाओं का जिस जिस तरीके से हमारे साइबर एक्सपर्ट योगेश जी ने कहा कि जो I P address होता है वो मैक्सिमम टाइम जो है विदेशों का ही होता है, तो जाहिर सी बात है उनका एजेंडा हमें समझना चाहिए और समझते हुए अभी से जो है सख्त कदम उठाने की जरूरत है। लेकिन शिवांगी पेसवानी जी, आप तो खुद सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, आप लोगों के लिए कितना टफ रहता है क्योंकि चीज़ों को फिल्टर करना अब बाढ़ सी आ गई, समझ नहीं आता कि किसे फिल्टर किया जाए, किसे एक्सेप्ट किया जाए। और कभी कभी तो हम देखते हैं कि आप जैसे जो social media influencer V V I P जो है वो खुद फेक न्यूज के शिकार हो जाते हैं, आप लोग के खुद के जो फेक अकाउंट्स बनने लग जाते हैं।
बिल्कुल बन जाते हैं दीपिका जी। और जैसे कि योगेश जी ने बोला, अवेयरनेस बहुत ज्यादा जरूरी है। मुझे भी यही लगता है कि ये एक बहुत छोटे लेवल की बात मैं कर रही हूँ, हमने बड़ी बड़ी बातें तो करी कि कानून बनना चाहिए और I P address पता करना चाहिए, सख्त लॉ बनना चाहिए, बट वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि हम हमारा देश का लॉ कितना एक्टिव है।
हम्म जी हम्म
बड़े बड़े क्राइम्स में तो लॉ एक्टिव हो नहीं पा रहा है, तो इस चीज में तो पता नहीं कितना टाइम लग जाएगा। तो मुझे ये लगता है ना कि अवेयरनेस से थोड़ा जल्दी, जो वर्ड ऑफ माउथ होता है उससे थोड़ा जल्दी हमें इसमें हेल्प मिलेगी। जैसे योगेश जी ने बताया फैक्ट चेक के बारे में, तो हमें इस तरह की चीजें थोड़ी और प्रमोट करनी चाहिए।
हम्म
I don't think कि बहुत ज्यादा लोगों को फैक्ट चेक के बारे में मालूम है अभी, तो हमें ये एक पर्सनल लेवल पे हमारा ये एक दायित्व बन जाता है कि अगर हमारे पास कोई ऐसी वीडियो आई है व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, कहीं भी, तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है। I being a social media influencer, I always try कि अगर मेरे पास कुछ ऐसा वीडियो आया है तो मैं उस ग्रुप में तो इन्फॉर्म करती ही हूँ कि भाई this is a fake video, please do not forward it.
हम्म
आप एक एक वीडियो, एक एक ग्रुप में आज की डेट में ढाई ढाई सौ लोग होते हैं, तो अगर उन ढाई सौ में से पचास ने भी फॉरवर्ड कर दिया तो आप समझ सकते हैं कि वो पचास आगे पचास को फॉरवर्ड करेंगे और कितनी जल्दी वो वीडियो वायरल हो जाएगा। तो ये हमारी एक पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बन जाती है कि हम उस ग्रुप में तो इन्फॉर्म करें ही। And I being a social media influencer, as I said, I try to make a video on that fake video.
I make a video on that video that this is a fake video running on the WhatsApp groups these days. Please be aware, please check the facts first.
hmm
Fact check के बारे में I don't think बहुत लोगों को पता है। ऑनेस्टली मुझे भी बहुत थोड़े दिन पहले ही भी फैक्ट फैक्ट चेक के बारे में पता चला था। तो I think हमें इसको थोड़ा और प्रमोट करना चाहिए कि जैसे पढ़े लिखे लोगों को तो फिर भी पता होगा, लेकिन ज्यादातर वीडियोस वायरल होती हैं I think जो गांव के इलाके हैं, जिनको टेक्नोलॉजी के बारे में ज्यादा नहीं पता है, जिन्हें सिर्फ इतना पता है कि फॉरवर्ड कैसे करना है, वहां से वीडियो ज्यादा वायरल होती है।
बिल्कुल। हम्म बिल्कुल। हम्म बिल्कुल।
क्योंकि शहरों में तो सब लोग इतना ज्यादा बिजी हैं कि पूरी वीडियोस कोई देखता भी नहीं है।
टाइम ही नहीं है उनके पास। बिल्कुल।
ऑनेस्टली आपके भी आपके भी अगर ग्रुप्स में आती होंगी तो I don't think आप सारी वीडियोस देखते भी होंगे।
हम्म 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 हम्म
बट एक जो एक एल्डरली ग्रुप है हमारा, एक वो ग्रुप काफी फ्री है, उनके थ्रू बहुत ज्यादा फॉरवर्ड्स वायरल होते हैं। और जो एक अनएजुकेटेड हमारी कम्युनिटी है, वहां से बहुत ज्यादा फॉरवर्ड होता है। देखिए आजकल स्मार्टफोन सबके पास है, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक सबके पास है, चाहे वो एक लेबर हो, मिस्त्री हो, या फिर एक टेक्निकल उसका आदमी हो, तो सबके पास आजकल व्हाट्सएप है, तो फॉरवर्ड करना सबको आता है।
ठीक है, ठीक है, बिल्कुल। हम्म बिल्कुल बिल्कुल
तो आई थिंक हमें बेसिक लेवल से शुरू करना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए कि एजुकेट करें लोगों को कि this.
बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल हमें अपनी जिम्मेदारी को जरूर निभाना चाहिए। Sanjeev ji देखिए, समझ आता है कि एक लोगों को, उन लोगों को बाकायदा टारगेट किया जाता है इस ये फेक न्यूज़ को सर्कुलेट करने के लिए जो फ्री है, जो जागरूक नहीं है, जो अनअवेयर है। और हम ये भी देखते हैं कि कैसे वी वी I Ps को, पॉलिटिशियंस को, सेलिब्रिटीज़ को, इवन स्पोर्ट्स स्टार को टारगेट किया जाता है डीप फेक के जरिए। और तमाम ऐसे केसेस देखने के बावजूद कई बार देखते हैं हम जीमेल अकाउंट को हाईजैक किया जाता है उन तमाम आपराधिक तत्वों के द्वारा। इसके बावजूद हमारे लॉ मेकर सबक क्यों नहीं ले रहे, एक सख्त कानून क्यों नहीं बना रहे?
देखिए, सबसे ज़्यादा ज़रूरत दीपिका जी इस समय जो है वो इंटरनेट को लेकर के एक सख्ती की ज़रूरत है, क्योंकि जिस तरीके से दो हज़ार चौदह के बाद आप देखेंगे जिस तरीके से इंटरनेट इतना मुफ्त में मिलने लग गया कि हर हर एक आम आदमी, इवन कोई भी हो, वो इंटरनेट का इतना ज़्यादा इस्तेमाल करने लग गया कि उसने फिजिकल एक्टिविटीज को बिल्कुल खत्म ही कर दिया।
बिल्कुल। हम्म
वो दिन के तकरीबन पाँच छः घंटे, पाँच छः, मैं तो मिनिमम पाँच पाँच छः घंटे की बात कर रहा हूँ, बट एटलीस्ट कम से कम दस से ग्यारह घंटे वो मोबाइल पे बिताते हैं। लोगों ने किताबें पढ़ना छोड़ दिया। जो सोर्स है इंफॉर्मेशन का कि जहां से उनको एक जेन्युइन इंफॉर्मेशन मिल सकती है, उन्होंने वो इंफॉर्मेशन को हटाने के बजाय व्हाट्सएप पे जो ज्ञान आना शुरू हुआ है उसी को फॉरवर्ड करना शुरू कर दिया। और यहाँ तक मैंने बहुत ऐसे दिग्गज लोगों को भी देखा है जिनके पास व्हाट्सएप के मैसेजेस आते हैं और वो उन्हीं व्हाट्सएप के ज्ञान को दूसरे लोगों को देने की कोशिश करते हैं। तो जागरूकता की बहुत बड़ी कमी है। जैसे हमारे इन्फ्लुएंसर मैडम ने बताया कि जागरूकता होनी चाहिए और ये सरकार का काम है कि लोगों को जागरूक किया जाए, क्योंकि देखिए आप अगर एक कानून ले भी आएंगे।
हाँ बिल्कुल। सॉरी सर, मैं आपको माफी के साथ रोकना चाहूंगी, लेकिन एक एक वाइंड अप कमेंट बहुत जरूरी है योगेश पंडित जी आपसे लेना, क्योंकि आप साइबर एक्सपर्ट है। मैं ये नहीं कहूंगी कि युवाओं के लिए आप क्या क्या कहना चाहो, क्योंकि आजकल जो है इसका शिकार हर कोई हो रहा, हर एक वर्ग हो रहा है। तो आपका वाइंड अप कमेंट कैसे बचा जा सकता है और क्या अहम सुझाव आपके द्वारा?
देखिए, पहली बात तो बहुत अच्छा आपने विषय रखा और बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिए लिया आपने कि लोग इसमें जागरूक हों। सारे जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने बहुत अच्छी बात रखी। शिवांगी मैम ने अगर अवेयरनेस की बात कही तो राव साहब ने एस ओ पी बनाने और जिससे मैं भी सहमत था, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट लॉ इन्फोर्समेंट के लिए भी बात करी। संजीव जी ने अगर कानून के बारे में बात करी तो आपको जान के हर्ष होगा कि हमारे पास बहुत सारे कानून ऑलरेडी एस्टैब्लिश्ड हैं, जैसे कि हमारे पास digital media ethic code rules हैं जो कि दो हज़ार तेईस में आए थे, जो ऑलरेडी सोशल मीडिया पर किसी भी तरह से कोई चीज़ वायरल होती है तो उसको उसके खंडन करने, उसको रोकने के लिए ऑलरेडी एक्टिव है। और पहले क्या होता था, जो सोशल मीडिया चैनल्स हैं ये ये पूरी इन्फॉर्मेशन हमें नहीं देते थे, खासकर सोर्स की इन्फॉर्मेशन नहीं देते थे कि ये सोर्स क्या है, कहाँ से इन्फॉर्मेशन अपलोड की गई। अब हमें देते हैं, और अब अगर नहीं देंगे हमें जानकारी तो I T act, I T rules के हिसाब से ये सोशल मीडिया बाध्यकारी बन जाएंगे। अगर पहली बात तो तो चीज़ें चेंज हो गई हैं। अब जहाँ बात आ रही है फेक न्यूज़ की, तो आ, ये सिर्फ एक देश का या एक समाज का मुद्दा नहीं है, ग्लोबली बाकी जो सारे देश हैं सभी इससे अफेक्ट हो रहे हैं।
बिल्कुल
तो सारे देशों को मिलके फैक्ट चेक जैसा एक बड़ा कंसोर्टियम रन करना चाहिए, या फिर अपने अपने जो फैक्ट चेक्स हैं वो ओपन डेटा है। जैसे कि आप अगर गवर्नमेंट की वेबसाइट पे आ रहे हैं, फैक्ट चेक जो कि प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो रन कर रहा है, उसमें उसका इंफॉर्मेशन यू एस वाले भी देख सकते हैं, यू एस का इंफॉर्मेशन हम भी देख सकते हैं। सिमिलरली चाइना या दूसरे देश क्या कर रहे हैं फैक्ट चेक पे मैं कुछ नहीं कहूँगा, बहुत सारे पता नहीं चाइनीज I P address क्यों दिखते हैं हम लोग को <laughs> ऐसे सोर्स में, बट स्टिल मैं कहना चाहूँगा ये जो कंसोर्टियम है, ये जो प्रॉब्लम है, ये किसी को एक देश का नहीं है। तो इसको इंटरनेशनली uh, जुड़ के मिलके अगर हम लोग काम करेंगे तो ग्लोबली, क्योंकि देखिए डिजिटल प्लेटफॉर्म्स ग्लोबली कनेक्टेड है टेक्नोलॉजी के जरिए, तो जल्दी हम ब्लॉक कर पाएंगे और कंटेंट ब्लॉक हो सकता है।
बिल्कुल ठीक है।
मैं आपको ये अश्योर कर रहा हूँ कि अपन कोई गलत जानकारी देखें तो उसको हम अड़तालीस घंटे के अंदर ब्लॉक करवा सकते हैं।
तो चलिए उम्मीद करते हैं कि इस पर बहुत जल्द काम किया जाए और इस समस्या का समाधान किया जाए, नहीं तो ये समस्या जो है नासूर बन सकती है। फिलहाल आप सभी मेहमानों का हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।